Hello everyone, welcome to my channel Mitra education hub. आज की वीडियो में हम जो है चैप्टर नंबर थ्री का डिस्कशन करने वाले हैं। तो देखिए स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर को। जिन भी बच्चों ने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है, मैं जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा देता हूँ, आप वहाँ से देख लीजिएगा। और आपको जो है व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऑलरेडी मैंने प्रोवाइड करवाई हुई है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारे चैप्टर का नाम क्या है, हमारे चैप्टर का जो नेम है वो है synthetic fibre and plastics. Means हमें इसमें क्या पढ़ना है, हमें इसमें फाइबर्स और प्लास्टिक के बारे में पढ़ना है। आपका जो चैप्टर है ना वो दो पार्ट्स में डिवाइड है। फर्स्ट आपको जो है फाइबर्स के बारे में पढ़ना है, उनके टाइप्स पढ़ने हैं, और फिर उसके बाद हम जो है प्लास्टिक्स के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए हमने जनरल लाइफ में देखा हुआ है, आप बहुत सारी चीज़ें यूज़ लेते हो, बहुत सारे फाइबर्स यूज़ लेते हो, ठीक है, तरह तरह के जो है क्लोथ्स पहनते हो, तो ये सभी क्या होते हैं, ये सभी आपके जो है फाइबर से मिलके बने होते हैं। फाइबर का मतलब कुछ नहीं है, फाइबर का मतलब धागा, ठीक है, जो धागे होते हैं ना तो उनसे मिलके बने होते हैं। अब देखिए बेसिकली होता क्या है, ये जो आपके फाइबर्स होते हैं दो तरह के होते हैं, ठीक है, नेचुरल और आर्टिफिशियल। नेचुरल का मतलब क्या होता है, जो कि आपके आपको जो है नेचर से फाइंड होते हैं, ठीक है, नेचर से आपको जो है मिलते हैं। ओके, नेचर का मीन्स यहाँ पे हो गया जैसे कि हम प्लांट से जो है किसी फाइबर को ऑब्टेन कर रहे हैं या फिर एनिमल से जो है किसी फाइबर को जो है ऑब्टेन कर रहे हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे, नेचुरल फाइबर बोलेंगे। ओके, और जो आपके जितने भी सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं, सिंथेटिक फाइबर्स क्या होते हैं, जो हम लोग बनाते हैं, ठीक है, लेबोरेटरीज में बनाए जाते हैं। ओके, तो ये सारे के सारे फाइबर्स जो है हमारे नेचुरल और सिंथेटिक फाइबर बोले जाते हैं। अब देखिए आपको यहाँ पे डेफिनेशन बताई हुई है, तो आपको ये डेफिनेशन प्रिपेयर करनी है। आपका जो एग्जाम में है इस तरीके से पूछा जाता है कि what is natural fibre and synthetic fibre. तो देखिए क्या बोल रहा है ये, natural fibres like cotton, wool, sil wool, silk etcetera are obtain from plants और एनिमल। ओके, तो जो जितने भी आपके नेचुरल फाइबर्स होते हैं वो आपको प्लांट और एनिमल से मिलते हैं। The synthetic fibre on other hand are made by human beings. Synthetic fibre किन के द्वारा बनाए जाते हैं, ह्यूमन बींग्स के द्वारा बनाए जाते हैं। That's why there are these are called synthetic और मैन मेड फाइबर। इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, सिंथेटिक और man made man made fibre इनको बोला जाता है। अब देखिए सिंथेटिक फाइबर बेसिकली है क्या, तो देखो आपने देखा होगा कि जो एक नेकलेस होता है ना, मीन्स जो मोतियों की माला होती है, उसको हम क्या करते हैं, एक धागे के अंदर इस तरीके से जो है मोतियों को जो है इसमें पिरो देते हैं। ओके, तो देखिए ये जो छोटे-छोटे मोती है ना, ये एक स्मॉल यूनिट्स हैं। ओके, और ये स्मॉल यूनिट से बनकर ही क्या बनता है, एक लार्ज यूनिट बन जाती है। तो यही चीज़ आपको यहाँ पे बताई हुई है कि try to recall the uniform pattern found in a necklace of bead. Means जो मोतियों की माला होती है joined with the help of a thread, जिसको हम क्या करते हैं, थ्रेड के थ्रू जोड़ते हैं। और इस तरीके से आपको देखो पेपर पे जो क्लिप्स लगाते हैं ना, तो उनको क्या किया, एक के बाद एक के बाद एक जोड़ के हमने क्या कर दिया, एक चैन बना दिया। तो देखो हमको यहाँ पर बहुत अच्छा एक डेफिनेशन दिया हुआ है जिस जिसमें हमको समझ आएगा कि पॉलीमर क्या होता है। Okay, a synthetic fibre is also a chain of small units join together. एक सिंथेटिक फाइबर क्या होता है, एक चैन होती है किनकी, स्मॉल यूनिट्स की, जो कि साथ में क्या कर दी जाती हैं, जोड़ दी जाती है। और हर एक जो स्मॉल यूनिट होती है, हर एक जो छोटी यूनिट होती है, वो एक्चुअल में क्या होता है, एक आपका एक केमिकल सब्सटेंस होता है। ओके, Many such small units combine to form a large single unit. और हम जब छोटी छोटी यूनिट्स को जो है जोड़ देते हैं, कंबाइन कर देते हैं, तो एक लार्ज सिंगल यूनिट बन जाती है और उसको हम क्या बोलते हैं, पॉलीमर बोलते हैं। तो देखो पॉलीमर का मीनिंग क्या होता है, पॉलीमर का मीनिंग होता है पॉली, ठीक है, पॉली प्लस मर, ओके। ये हमारा जो है ग्रीक वर्ड है। तो पॉली का मतलब क्या होता है, बहुत सारी, क्योंकि आपने क्या किया, छोटी छोटी यूनिट्स को जो है आपने क्या किया, कंबाइन कर दिया, इसलिए हमने पॉली का मतलब क्या बोला, पॉली का मतलब होता है बहुत सारी। और मर का मतलब क्या होता है, मर का मतलब यहाँ पर है पार्ट, एक पर्टिकुलर यूनिट से यहाँ पे हमारा मीनिंग है। So a polymer is made of many repeating units. तो आप क्या, आप क्या बोल सकते हैं कि जो पॉलीमर होता है वो बहुत सारी रिपीटिंग यूनिट से क्या होता है, मिलके बना होता है, ओके। अब देखिए आपको ये नीचे बताया हुआ है कि polymer occur in nature also. Polymer जो होता है आपका नेचर में भी होता है, ठीक है। जैसे आपका कॉटन हो गया, कॉटन क्या है आपका एक नेचुरल एग्जाम्पल है, एक नेचुरल पॉलीमर का हम इसको एग्जाम्पल मान सकते हैं, okay. Is a polymer, okay, called cellulose, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेलुलोज बोलते हैं। और सेलुलोज किससे मिलके बना होता है, ग्लूकोज की छोटी छोटी यूनिट्स को जब हम कंबाइन कर देते हैं तो उससे हमारा क्या होता है, सेलुलोज का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट देखिए टाइप्स ऑफ synthetic fibres. देखिए सिंथेटिक फाइबर के आपको टाइप बताए हुए हैं। तो फर्स्ट आपका टाइप क्या होता है, फर्स्ट आपका टाइप होता है रेयोन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको हम जो है आर्टिफिशियल सिल्क भी बोलते हैं, ओके। तो देखिए towards the end of the nineteen century, means जब हमारी उन्नीसवीं शताब्दी का जब एंड हो रहा था, scientist were successful in obtaining a fibre having property similar to that of silk. देखो स्टार्टिंग में क्या था, स्टार्टिंग में सिल्क बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होता था, ओके। तो सिल्क का प्रोडक्शन जो है चाइना ने जो सबसे पहले स्टार्ट किया था, तो यही चीज़ आपको जो है ऊपर बताई हुई है। लेकिन फिर उसके बाद क्या हुआ, सिल्क जैसा ही एक सेम, ठीक है, उसके जैसी प्रॉपर्टीज़ को शो करने वाला एक जो क्या, क्या बनाया गया, एक अलग से फाइबर जो है बनाया गया। And, and such a fibre was obtain by chemical treatment of wood pulp. और इस तरीके के जो फाइबर को है वो कैसे बनाया गया था, जो वुड होती है ना, मीन्स लकड़ी होती है, उसके पल्प को जो है उसका केमिकली ट्रीटमेंट करके, ओके, और हमने उसको क्या किया, फॉर्म किया। और उस फाइबर का नाम क्या दे दिया, उस फाइबर का नाम हमने दे दिया रेयॉन, ओके। तो ये जो रेयॉन होता है ना, ये आर्टिफिशियल सिल्क होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आपसे पूछा जाता है कि आर्टिफिशियल सिल्क का नाम बताइए, तो आप क्या बताएँगे, रेयॉन बता देंगे। अब देखिए क्या बोल रहा है ये, although rayon is obtain from a natural source, जो आपका रेयॉन होता है ना वो आपको नेचुरल सोर्स से मिलता है, और वो नेचुरल सोर्स कौन सा है, वुड पल्प है। Yet it is a man made fibre, लेकिन फिर भी इसको मैन मेड फाइबर बोला जाता है। क्यों? क्योंकि हम जो है इसके अंदर केमिकल सब्सटेंसेस बहुत सारे ऐड करते हैं, उसका केमिकल ट्रीटमेंट किया जाता है, इस वजह से हमने इसको क्या बोला कि ये हमारा जो है मैन मेड फाइबर है। कैसा फाइबर है, मैन मेड फाइबर है। तो देखो हमको देखो रेयॉन के बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं, रेयॉन का कहाँ पे यूज़ होता है। रेयॉन को यदि हम कॉटन के साथ मिक्स कर देते हैं ना, तो हम उससे क्या होता है, हमारी बेड शीट्स बनती हैं। बेड शीट्स मीन जो हम चादरें बिछाते हैं ना बेड्स पे, बेड पे, ठीक है। तो ये हमारा जो है रेयॉन के साथ में यदि कॉटन को मिक्स कर देंगे तो हमारा क्या होगा, बेडशीट बन जाएंगी, बेडशीट बनाई जाती हैं, ठीक है, कॉटन के साथ मिक्स करके। और यदि वुल के साथ में मिक्स करते हैं तो हमारे पास क्या बनती है, कारपेट्स बनती है। तो देखो यहाँ पे आपको जो है, जो आपको डायग्राम में जो है शो किया हुआ है। नेक्स्ट देखिए, देखिए नायलॉन, ठीक है। नायलॉन क्या होता है, नायलॉन भी एक आर्टिफिशियल फाइबर है। अभी हम आर्टिफिशियल फाइबर्स को पढ़ रहे हैं, जो भी नेचुरल फाइबर्स है ना वो आप क्लास सेवन्थ में पढ़ के आए हैं, ठीक है। क्लास सेवन्थ में आपको नेचुरल फाइबर्स के बारे में पढ़ाया था। तो अब देखिए जो नायलॉन होता है वो आपका क्या होता है, आर्टिफिशियल सिल्क होता है। Nylon is a artificial silk. और ये भी क्या होता है, मैन मेड होता है। इसको किसी भी तरीके से आप जो है प्लांट से या एनिमल से ऑब्टेन नहीं करते हो। ये टोटली क्या है आपका, मैन मेड है। तो हम इसको किस किस कैसे बनाते हैं, it was prepared from coal water and air. हमने इसको क्या किया, कोल वाटर और एयर के थ्रू क्या किया, बनाया। It was the first fully synthetic fibre. पूछा जाता है कि पहला सिंथेटिक फाइबर कौन सा है, ठीक है। तो पहले सिंथेटिक फाइबर का यदि आपसे नाम पूछा जाएगा तो आप क्या आंसर करेंगे, आप आंसर करेंगे कि ये रेयॉन होता है, नायलॉन, सॉरी सॉरी नायलॉन होता है। ओके, नेक्स्ट देखिए, nylon fibre was strong, elastic and light. जो नायलॉन फाइबर होता है वो कैसा होता है आपका, स्ट्रॉन्ग होता है, इला-, इलास्टिक होता है और साथ ही साथ हल्का होता है, ठीक है, वेट में हल्का होता है। लस्ट्रस होता है, लस्ट्रस मीन्स क्या होती है, इसमें चमक होती है और इसको हम इजीली क्या कर सकते हैं, वॉश कर सकते हैं। सो इसी वजह से क्या होता है, ये कपड़े बनाने में जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। आपने देखा होगा नायलॉन की बहुत सारी चीज़ें आती हैं, तो आपको याद क्या रखना है यहाँ पर, आपको ये याद रखना है कि नायलॉन को आपने किस तरीके से फॉर्म किया। Okay, we use many article made from nylon. फिर उसके बाद आपको क्या याद रखना है कि आप नायलॉन के थ्रू जो है कौन कौन सी चीज़ें बना सकते हैं। जैसे देखिए सॉक्स होती हैं, रोप्स होती हैं, टेंट्स होते हैं, टूथब्रश होते हैं, कर्टन्स होते हैं। तो देखो यहाँ पे आपको बहुत सारे डायग्राम्स दिखाए हुए हैं। ये जैसे आप देखिए, आप डेली यूज़ लेते हैं ना टूथब्रश, तो इसके जो ब्रश में जो फाइबर्स होते हैं ना वो भी सारे क्या होते हैं आपके नायलॉन से बने होते हैं। जो आपकी सॉक्स हो गई, रोप्स हो गई, ये सभी किस चीज़ के बने होते हैं, ये सभी नायलॉन के ही बने होते हैं। अब देखो आपको यहाँ, यहाँ पर एक डायग्राम दिखाया हुआ है जहाँ पर देखो पैराशूट दिखाया हुआ है और साथ ही साथ क्या दिखाया हुआ है आपको, ये देखिए जो है रॉक क्लाइंब कर रहा है। ये जो पहाड़ है ना, ये आपका जो है इसको क्लाइंब कर रहा है, इस पर चढ़ रहा है। तो किसके थ्रू चढ़ रहा है ये, ये आपका रोप के थ्रू चढ़ रहा है। तो ये जो रोप होती है ना और ये जो पैराशूट्स होते हैं ये भी आपके नायलॉन के बने होते हैं। So we can say that a nylon thread is actually stronger than a steel wire. Steel के वायर से भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है आपका नायलॉन का वायर। ओके, तो देखिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पॉलिएस्टर एंड एक्राइलिक। ओके, तो देखिए पॉलिएस्टर क्या होता है, पॉलिएस्टर भी आपका एक सिंथेटिक फाइबर है। हम अभी क्या पढ़ चुके हैं, अभी हम नायलॉन के बारे में और रेयॉन के बारे में पढ़ चुके हैं। अब देखिए पॉलिएस्टर भी आपका एक जो है सिंथेटिक फाइबर होता है। Fabric made from this fibre does not get wrinkle easily. जितने भी फैब्रिक में जित-, जितने भी कपड़े हम पॉलिएस्टर फाइबर से बनाते हैं ना, तो वो उनमें रिंकल नहीं पड़ते, मीन्स उनके अंदर सलवटें नहीं आती हैं, आपको उस पर प्रेस करने की ज़रूरत नहीं होती है। It remains crisp and it, and is easy to wash. और ये क्या रहते हैं, बिल्कुल सीधे रहते हैं, ठीक है, इनको हम ईजिली वॉश कर सकते हैं। So it is quite suitable फॉर मेकिंग ड्रेस मटेरियल्स, और आप इसके थ्रू क्या कर सकते हो, अपने ड्रेस मटेरियल्स जो है इसके बनाए जाते हैं, ठीक है। आगे देखिए, you must have seen people wearing polyester shirts. आपने देखा होगा कि हम लोग जो हैं पॉलिएस्टर के शर्ट्स को यूज़, शर्ट्स को पहनते हैं, अदर ड्रेसेस जो होती है पॉलिएस्टर की बनी होती है। तो देखो टेरिलीन क्या होता है, टेरिलीन भी एक तरह का पॉलिएस्टर है। ये एग्जाम में पूछा जाता है कि पॉलिएस्टर का आप एक एग्जाम्पल बताइए, तो आपको क्या एग्जाम्पल देना होगा, आपको एग्जाम्पल देना होगा टेरिलीन का। It can be drawn into very fine fibres that can be woven like any other yarn, ठीक है। यार्न का मतलब धागा ही एक तरह से। तो आप क्या कर सकते हो, ये जो आपका टेरिलीन होता है ना, इसको आप बहुत पतले पतले धागों में, पतले पतले फाइबर्स की फॉर्म में इसको क्या कर सकते हो, बुन सकते हो। वुवन करना मीन्स उससे बुन के, क्योंकि हमारा जो कपड़ा होता है ना वो धागे से ही तो मिलके बना होता है, ठीक है। धागे को हम वुवन करते हैं, ठीक है, बुनते हैं, तो उससे क्या होता है हमारा जो है ये बन जाता है आपका, आपका जो क्या बताया हुआ है यहाँ पे आपको टेरिलीन, ठीक है। टेरिलीन का हम जो है फाइबर फैब्रिक बना लेते हैं। अब देखिए नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है पीईटी। इसके बारे में बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, तो आपको जो है किसी भी चीज़ को ना छोड़ना नहीं है, आपको जो भी चीज़ें बताई जा रही हैं सारी आपको कंप्लीट वीडियो को जो है प्रॉपर देखना है, ठीक है। इसके बिल्कुल नहीं करना और एक भी टॉपिक आपको सिंगल टॉपिक भी नहीं छोड़ना। जो भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। देखिए क्या बोल रहा है यहाँ पे पीईटी। पीईटी का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है, पॉलीइथाइलिन टेरेप्थेलेट। क्या बोलेंगे इसको आप, पॉलीइथाइलिन टेरेप्थेलेट। ये क्या होता है, is a very familiar from, familiar form of polyester, ठीक है। ये पॉलिस्टर की जो है फेमिलियर फॉर्म होती है, ठीक है। पॉलिस्टर ये एक तरह का it is use for making bottles, ठीक है। बॉटल्स बनाने में, यूटेंसिल्स मतलब बर्तन बनाने में, ओके, वायर्स बनाने में, इन सभी चीज़ों में जो है ना हम इनको यूज़ लेते हैं पॉली, uh, जो आपका पॉलिस्टर होता है, ओके। अब देखिए पॉलिस्टर बेसिकली है क्या, पॉलिस्टर को यदि आप दो पार्ट्स में तोड़ेंगे तो पॉली प्लस ईस्टर, मतलब आप क्या बोल सकते हैं कि ईस्टर के ही, मतलब एस्टर जो होता है ना, एस्टर, एस्टर के ही आपने क्या किए हैं, बहुत सारे छोटे छोटे यूनिट्स को मिक्स कर दिया, तो आपका क्या बन गया, पॉलीएस्टर बन गया। लाइक एज जैसे पॉलीमर था ना, पॉलीमर में क्या था, बहुत सारी छोटी छोटी यूनिट्स को आप मिला देते थे और आपका क्या बन जाता था, पॉलीमर बन जाता था। तो देखिए जो एस्टर होता है ना, एस्टर एक केमिकल होता है जो जिसमें जो फ्रूट जैसी जो है स्मेल आती है, ठीक है, फ्रूट जैसी स्मेल आती है। आपसे पूछा जाता है एग्जाम के अंदर कि जो है फ्रूट जैसी स्मेल जो है कौन से केमिकल में होती है, तो आप क्या बताते थे वहाँ पर, ester chemical, okay. And these are made by mixing two type of fibre. अब देखिए यहाँ पे आपको जो है आपको एग्जाम्पल बताए हुए हैं, जैसे आपको पॉली, पॉलीकोट हो गया, ओके, पॉलीवुल हो गया, तो ये, ये सारे के सारे है ना पॉलीएस्टर्स के ही जो है टाइप होते हैं। अब जैसे पॉलीकोट है तो पॉलीकोट में देखो नाम से ही आपको पता लग रहा होगा, पॉली प्लस कोट मतलब पॉली प्लस कोट, ठीक है। तो पॉलीकोट का मतलब क्या हो गया, Polycot is a mixture of polyester and cotton, ठीक है। Poly means polyester and cot means cotton, okay. ये याद रखने का तरीका है आपका। ऐसे ही देखिए पॉलीवुल होता है, पॉलीवुल मतलब क्या हुआ, पॉलीवुल एक मिक्सचर होता है किसका आपका, पॉलीएस्टर एंड वुल का, तो इनको आपने जो है मिक्स कर दिया। आ, आगे देखिए आगे क्या बताया हुआ है, We wear sweaters and use shawls. हम क्या करते हैं, शॉल्स यूज़ लेते हैं, स्वेटर्स यूज़ लेते हैं, ब्लैंकेट यूज़ लेते हैं। अब ठीक है, विंटर में आ रही है तो आप ये चीज़ों को यूज़ लेंगे। Many of these are actually not made from natural wools, ठीक है, इनको जो है ना मोस्टली जो नेचुरल वूल से नहीं बनाया जाता। क्यों? क्योंकि ये जो नेचुरल वूल होती है ना, ये आपकी क्या पड़ती है, बहुत ही महंगी पड़ती है, ठीक है, ईजिली अवेलेबल नहीं हो पाती है, महंगी होती है, ठीक है, कॉस्टली होती है। तो ये क्या बोल रहा है, though they appear to resemble wool, ठीक है, लेकिन ये क्या, लेकिन ये क्या होते हैं, हमको, अ, जो है वूल जैसे ही दिखाई पड़ते हैं। These are prepared from another type of synthetic fibre. तो इनको हम क्या करते हैं, एक्राइलिक से बनाते हैं। मीन्स जो हमारे स्वेटर्स हैं, शॉल्स हैं, ब्लैंकेट्स हैं, उनको हम कौन से वाले पॉलीमर से बनाएंगे, ये भी हमारा एक्राइलिक है, ठीक है, ये भी हमारा क्या होता है, एक सिंथेटिक पॉलीमर होता है। The wool obtain from natural source is quite expensive, ठीक है, ये क्या होती है, जो आपको नेचुरल सोर्सेज से वूल मिलती है ना, वो एक्सपेंसिव होती है। Whereas cloth made from acrylic are relatively cheap, और जो आपके एक्राइलिक के थ्रू बनाए जाते हैं ना, वो क्या होते हैं, आपके रिलेटिवली चीप होते हैं, मीन्स सस्ते होते हैं, इसलिए हम क्या करते हैं, इनको ईजिली अफोर्ड कर सकते हैं। They are available in a variety of colours, और ये क्या होते हैं, बहुत सारी वेराइटीज़ में प्रेजेंट होते हैं। Synthetic fibre are more durable and affordable which make them more popular than natural fibres, ठीक है। सिंथेटिक फाइबर का यही एक सबसे बड़ा एडवांटेज है। आपसे पूछा जाता है कि what is the advantage of synthetic fibre, क्यों? क्योंकि ये जो है ना ड्यूरेबल होते हैं। ड्यूरेबल मतलब बहुत ज़्यादा टाइम तक चलने वाले होते हैं और हम ना इनको ईजिली अफोर्ड कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये ज़्यादा महंगे नहीं होते, ओके। तो इसीलिए जो है नेचुरल फाइबर्स के अकॉर्डिंग ये क्या होते हैं, ज़्यादा अच्छे होते हैं, ज़्यादा पॉपुलर होते हैं। अब देखिए आगे क्या बताया हुआ है। अब देखो कुछ हमारे डिसएडवांटेज भी हैं आपके न-, ये जो आर्टिफिशियल फाइबर होता है ना, इसके डिट-, डिसएडवांटेज भी हैं। जैसे यदि हम जो है बर्निंग करेंगे नेचुरल फाइबर और आर्टिफिशियल फाइबर की, तो आर्टिफिशियल फाइबर जो होता है ना वो बहुत जल्दी बर्न हो जाता है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे देखते हैं, you must have notice that synthetic fibre melt on heating. जब आप सिंथेटिक फाइबर को हीट करते हो ना तो वो क्या हो जाता है, मेल्ट हो जाता है। And this is actually a disadvantage of synthetic fibre. और ये क्या होता है आपका सिंथेटिक फाइबर का ही एक डिसएडवांटेज है। If the cloth catch fire it can be disastrous. यदि आपके क्लोथ में आग लग गई ना तो ये क्या हो सकता है, आपके लिए डिजास्ट्रस हो सकता है, ओके। क्योंकि क्या होता है, जैसे ही आपका सिंथेटिक फाइबर मेल्ट होता है ना तो वो आपकी बॉडी के साथ में क्या होता है, स्टिक हो जाता है, ठीक है। और स्टिक होने की वजह से आपका क्या होता है, पर्सन जो है उस उसकी जो है इन्फ्लेमेबिलिटी हो जाती है, ठीक है, उसकी जो स्किन है वो क्या हो जाती है, बर्न हो जाती है। तो इसीलिए हमको क्या एडवाइस दिया जाता है कि हमको सिंथेटिक क्लोथ्स को नहीं पहनना चाहिए। किस टाइम पर, जब आप किचन में वर्क कर रहे हैं, ओके, या किसी लेबोरेटरी में वर्क कर रहे हैं, तो उस टाइम पे आपको जो है सिंथेटिक फाइबर्स को पहनने का एडवाइस नहीं दिया जाता है। नेक्स्ट देखिए, अब देखिए पेट्रोकेमिकल्स क्या होते हैं। All the synthetic fibres are prepared by a number of processes using raw material of petroleum origin, ठीक है। आप जो है जितने भी सिंथेटिक फाइबर्स बनाते हो ना, उन सभी को हम कैसे बना रहे हैं, उन सभी को हम प्रिपेयर कर रहे हैं by a number of processes using raw material of petroleum. Means raw material जो होता है ना पेट्रोलियम का, उसके प्रोसेस को यूज़ करके आप बना रहे हो तो उसको आप क्या बोलते हो, पेट्रोकेमिकल। ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, आपको डेफिनेशन जो है याद रखनी है। अब देखिए हम जो है सिंथेटिक फाइबर के कैरेक्टरिस्टिक्स पे आ जाते हैं। देखिए कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स मीन्स आप उसको कहाँ पर जो है उसका एप्लीकेशन यूज़, कहाँ पर उसका यूज़ आ रहा है, क्या उसकी क्वालिटीज़ हैं, okay. Synthetic fibre possess unique characteristics Where which make which make them popular dress material, ठीक है, जिससे हम क्या कर रहे हैं, बहुत सारी ड्रेस मटेरियल्स को बना रहे हैं। दे ड्राई अप क्विकली, तो ठीक है, ये इसका एक है ना बहुत पॉजिटिव पॉइंट है कि ये जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं ना बहुत जल्दी आपके क्या हो जाते हैं, सूख जाते हैं, ठीक है, ड्यूरेबल होते हैं, बहुत कम एक्सपेंसिव होते हैं, ज़्यादा महंगे नहीं होते हैं और हमको ईजिली अवेलेबल रहते हैं, ओके। और हम इनको इनकी मेंटेनेंस है ना बहुत कम होती है, ठीक है, ईजिली आप इनकी मेंटेनेंस को जो है कर सकते हो, तो इसीलिए जो है सिंथेटिक फाइबर आपके काफ़ी यूज़फुल होते हैं। तो ये आपके कैरेक्टरिस्टिक्स है सिंथेटिक फाइबर के। तो ये थे हमारे प्लास्टिक, ये ये थे हमारे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स फाइबर के। तो आपका जो है हाफ चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब जो हमारा प्लास्टिक का टॉपिक है ना आपका सेकंड, ठीक है, उसको हम जो है नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए और साथ ही साथ वीडियो को जो है लाइक कर दीजिए, शेयर करना ना भूलिए और साथ ही साथ जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम फिर मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much.